बिग बॉस 14 के लेटिस्ट एपिसोड में सल्मान खान ने पूरे हफ़ते का जायजा लिया साथ ही उन्होंने रूबिना दिलेक को बार-बार टार्गेट करने के लिए जैस्मिन भसीन की जम कर क्लास लगाई है इस वीकेंच का वार में सल्मान खान काफी light mood में दिखे और उन्होंने लगे हाथ तीन कंटेस्टेंस को शबाशी भी दे जाली फिनाले से पहले सल्मान खान ने जिस आंदाज में इंतीन सदस्यों की तारीफ की है उसे देख कर बाकी कंटेस्टेंस का मू बन गया अब जानते हैं कि आखिर वो तीन कंटेस्टेंट्स कौन हैं सल्मान खान ने सबसे पहले रुबिना दिले की पीठ थप थपाई सल्मान खान ने रुबिना दिले की तारीफ करते हुए कहा कि उन्होंने सैक वाले टास्क में जी जान लगा दी उन्हें पता था कि चिकच्चू फिनाले में वो खुद इस्तिमाल वो नहीं कर पाएंगी उस चीज़ को लेकिन फिर भी उन्होंने अपना स्वा प्रतिशत दिया सल्मान खान से शबाशी पाने वाली दूसरी कंजस्टर निकीतंबोली है सल्मान खान ने निकीतंबोली की तारीफ करते हुए कहा कि चिकच्चू फिनाले टास्क में वो शुरू से लेकर आखरी तक रुबिना दिले को जट कर सपोट करती रही और उसका फल भी उन्हें मिला इसके बाद सल्मान खान ने राकी सावंत की तारीफ करते हुए उन्हें स्मार्ट बताया सल्मान खान का कहना था कि राकी सावंत ने एट्रियम टास्क में चेक उठा कर स्मार्ट सेंस दिखाई है और सीधा फिनाले तक जाप हुँची सल्मान खान ने कहा कि गेम के इस पराव पर स्मार्ट तरीके से फैसले लेना बहुत जरूरी है जो की राखी ने लिया बिग बॉस से जुरी ऐसी तमाम खबरों को पाने के लिए बने रहे हमारे चानल के साथ